सभी संगत को जय माता की। आज चर्चा करेंगे कि बहुत सारे लोग जो हैं ये कहते हैं कि मेरे ऊपर माता आ रही है या कोई भी शक्ति आ रही है, देवता की है, पर बोलती नहीं है, हमें परेशान कर रखा है। तो कुछ लक्षण बताएंगे कुछ शक्तियों के, जैसे राक्षस से पीड़ित लोग होते हैं, पिशाच से पीड़ित लोग होते हैं, ब्रह्म राक्षस, ब्रह्म जिनको बोल दिया जाता है, ब्रह्म की आत्मा जिनके पीछे पड़ जाती है या उनको छोड़ दिया जाता है बुरे कर्मों में, और जो पितृग्रह है, जिनके पितृ खराब हुए पड़े हैं, जिनके पितृ रुष्ट हैं, जिनके ऊपर प्रेत रुष्ट हैं, और कुछ लोग जो हैं गंधर्व जो होते हैं उनकी पीड़ा से भी बहुत ज़्यादा पीड़ित रहते हैं। तो इन सब के लक्षणों की चर्चा करेंगे वीडियो में, अंत तक बने रहे। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेंगे राक्षसोन्माद की, यानी कि राक्षस बाधा से जो लोग पीड़ित होते हैं। अब राक्षस जो है बहुत भयंकर प्रजाति के माने गए हैं। जो इनसे पीड़ित व्यक्ति होते हैं, सबसे पहला सिम्टम उनका लक्षण क्या होता है, उनको रात्रि में नींद नहीं आती। बहुत सारे लोगों का ये रहता है कि मुझे नींद नहीं आती है, और रात को चलने फिरने की आदत होती है, रात को खाते हैं, और जब उनके आगे अन्न चावल वगैरह रखे जाएं तो खान पान से द्वेष रखते हैं वो, मतलब उनको कुछ मीठा और कुछ ऐसा आहार पसंद होता है जो हर कोई इंसान पसंद नहीं करता, और बिना आहार के भी वो लोग बलवान होते हैं, यानी कि चाहे वो बहुत कम खाएं पर फिर भी उनके शरीर से ऊर्जा जो है कम नहीं होती है। अब रक्त मांस जिनको बहुत अच्छा लगता है वो भी राक्षस बाधा से पीड़ित होते हैं बहुत ज़्यादा। और जैसे लाल माला की उनको चाहत रहती है कि लाल मोती हो या फिर लाल धागा उनको पहनना गले में पसंद होता है, या फिर लाल फूलों की माला, लाल रंग उनको बहुत ज़्यादा प्रिय रहता है। और ऐसे व्यक्ति जो है दूसरों को डराते हैं हमेशा, मैं तुम्हारा ये कर दूंगा, मैं तुम्हारा वो कर दूंगा, मेरे पास आ, ऐसी शक्ति है, मेरे पास देवता की शक्ति है, मैं तुम्हें भस्म कर दूंगा, कुछ भी कह के, यानी कि दूसरों को अपना डर दिखाते हैं। वो राक्षस बाधा से पीड़ित लोग होते हैं। अब करते हैं पिशाच बाधा से पीड़ित, पिशाचोन्माद से पीड़ित, यानी कि उनका अस्वस्थ मन होता है। अस्वस्थ मन का मतलब क्या है, जिस जो मन एक जगह नहीं टिकता है, जो अजीब लक्षण करता है। क्या लक्षण रहते हैं, अनायास ही वो लोग नाचने लग जाते हैं, अनायास ही उनके मन में खुशी उत्पन्न हो गई, कोई गाना बजाना आया, अपने मन में भी गाते गाते वो नाचने लग जाते हैं, गाने लग जाते हैं। और कुछ हंसी भी इस तरह की कर्कश हंसी हंसते हैं कि जो दूसरे वाले को बहुत अजीब लगती है सामने वाले को। और कई बार इतनी सही बात करते हैं कि जैसे इनसे ज़्यादा ज्ञानी कोई नहीं है जो पिशाच बाधा से पीड़ित है। और कई बार असंबद्ध बात भी करने लग जाते हैं जिस बात का कोई मीनिंग ही नहीं होता, कोई मैटर ही नहीं होता। और जो झाड़ू लगा करके इकट्ठा किया गया कचरा होता है, तिनके वगैरह उसमें हो, उसके ऊपर पाँव रख के चलना उनको स्पेशली बहुत ज़्यादा पसंद होता है। पत्थर अगर सड़क पे पड़ा हुआ है या फिर अगर आप देख रहे हो कि कई बार सड़क के किनारे पत्थर होते हैं या फिर कोई बड़े बड़े पत्थर, उनके ऊपर से चलना उनको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। लकड़ियों पे चलना, अब जैसे लकड़ियों का ढेर होता है तो उनका मन इतना खुश हो जाता है उस चीज़ को देख के कि लकड़ियों पे चलते हैं। कई बार बहुत मोटी मोटी लकड़ियाँ काट के डाल दी जाती हैं, उनके ऊपर भी चलना पिशाच बाधा वाले व्यक्ति को स्पेशली पसंद रहता है। नंगा रहना उनको बहुत पसंद है, वो बहुत कम कपड़े पहनना पसंद करते हैं। उनको ये रहता है कि हम ज़्यादातर नंगे ही रहें। और जो है इन लोगों को एक स्थान पे बैठना बिल्कुल पसंद नहीं होता, ये इधर उधर हमेशा भटकते ही रहते हैं। और अपने दुख का सबसे बड़ा इनका लक्षण ये है, अपने दुख का रोना, हर किसी व्यक्ति के सामने रोते रहते हैं। मैं दुखी हूँ, मेरा ये हो गया, मेरा वो हो गया, मेरे घर में बरकत नहीं है, मेरे बच्चे मेरी बात नहीं सुनते हैं। वो राक्षस बाधा से पीड़ित होते हैं। अब करते हैं ब्रह्म बाधा से पीड़ित। ब्रह्म राक्षस जो होते हैं, कौन होते हैं? ब्रह्म वो होते हैं जो पंडित लोग, जो ब्राह्मण, अब जिन्होंने वेद शास्त्रों का ज्ञान भी था परंतु उनके कुछ कर्म बिगड़ गए, कुछ गलत कर्मों के कारण वो है जो राक्षस योनि में चले गए, जो ब्रह्म बन गए। और इनको कई तांत्रिक जो है अपने वश में करके जो शास्त्रीय विधि से तंत्र करते हैं, इनको दूसरे व्यक्तियों पर चला भी देते हैं। और अगर ये बिगड़ जाए तो इनको मनाना, वो टिकाना, शांत करना बहुत मुश्किल होता है। इनको केवल प्रार्थना से, वेदों के उच्चारण से, शास्त्रीय जो विधि होती है भगवान के पूजा पाठ से ही मनाया जा सकता है। तो इस बाधा से ग्रसित जो व्यक्ति के जो लक्षण होते हैं वो क्या होते हैं? अचानक हास्य करना, नृत्य करना और ब्राह्मण और वेद, अगर आप ब्राह्मण और वेदों की बात करते हो तो ये उनमें दोष ढूँढने लग जाते हैं। अगर आप किसी पंडित की या किसी ज्योतिषी की इनके सामने आप ये करने लग जाते हो कि बहुत अच्छा पंडित है, बहुत अच्छा कार्य है, तो इसमें द्वेष रखते हैं, जलन का भाव रखते हैं, दोष ढूँढने लग जाते हैं। और ये ना देवताओं की स्तुति करने वाले होते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि मैं देवी देवताओं की बहुत पूजा पाठ करता हूँ, उसके बाद भी मेरे शरीर में नकारात्मक ऊर्जा लगी हुई है। तो ये ब्रह्म ऊर्जा होती है, ब्रह्म राक्षस जो होते हैं, ये जो वे देवताओं की स्तुति करना जिनको पसंद होता है और धर्म शास्त्रों के, वेद शास्त्रों के अनेक उदाहरण आपको देते हैं। जैसे लकड़ी वगैरह की चीज़ हो गई, उससे ही अपने शरीर को बहुत ज़्यादा कष्ट देते हैं। जैसे इनको जब क्रोध आता है तो लकड़ी वगैरह, डंडे वगैरह से ना अपने आप को ये कष्ट पहुंचाते हैं, मारने लग जाते हैं खुद को, चाहे किसी भी प्रकार से हो। अब बात करते हैं पितृग्रह। पितृग्रह से पीड़ित व्यक्ति जो हैं उनके क्या लक्षण होते हैं, जो पितृ जिनके कुपित हो गए हैं।
उनकी दृष्टि जो है मलिन हो जाती है। अब मलिन दृष्टि क्या होती है कि दूसरे की पर स्त्री हो गई, पर कन्या हो गई, दूसरे की स्त्री माँ बहनों पर जो बुरी और गलत नज़र रखते हैं, ऐसा स्वभाव स्वभाव जिनका होता है, पितृग्रह उनके पास है। और जो लोगों की तरफ आँख उठाकर नहीं देखते बात करते वक्त, और बहुत ज़्यादा जिनको नींद आती है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मुझे बहुत ज़्यादा निद्रा आती है, मेरा बीपी लो रहता है और हमेशा ही मुझे चौबीस घंटे ऐसा लगता है कि मैं सो जाऊँ। वो पितृग्रह उनके ऊपर पितृ कुपित होते हैं और निरुद्वाक यानी कि रुक रुक कर बोलने वाले होते हैं वो व्यक्ति। अगर कोई बात कह रहे हैं तो उसमें वो रुक रुक के अपनी बात पूरी करते हैं। उनको अन्न की ज़्यादा चाह नहीं रहती, रोटी चावल वगैरह से उनको इतना मोह नहीं होता, परंतु भोज्य में जो तिल की रेवड़ियाँ होती हैं, तिल या गुड़ से बनी हुई स्पेशली, उनको खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। गुड़ से बनी हुई वस्तुएं या फिर गुड़ खाना उनको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और जो ये इस तरह के होते हैं जिनको पितृबाधा लगी हो, इनको सफ़ेद वस्तुएं जो होती हैं जैसे रसगुल्ले हो गए, बताशे हो गए, सफ़ेद मिष्ठान, वो बहुत ज़्यादा पसंद होता है। और अब बात कर लेते हैं जो व्यक्ति गंधर्व पीड़ा से, गंधर्व भी एक शक्ति माने गए हैं, उससे ग्रसित हो जाते हैं, उनके क्या लक्षण रहते हैं? उनको मुंह से सीटियां बजाना या फिर बाजा बजाना या फिर तरह तरह की आवाज़ वो निकालते हैं, कुछ अजीब सा उनका व्यवहार होता है, जो अनायास ही अपने आप स्वयं गाएं और स्वयं ही नाचें। और उनको खान पान, स्नान, माला और धूप, सुगंधित वस्तुओं की चाह वो लोग रखते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा जिनको परफ्यूम लगाना पसंद होता है, जिनको बहुत ज़्यादा सुगंधित क्रीम पाउडर का जो यूज़ करते हैं, और जिनको लाल वस्त्र स्पेशली पसंद होते हैं, उनका मन करता है कि मैं लाल कपड़े धारण करूं, लाल ही मेरा श्रृंगार हो, लाल ही चूड़ियाँ हो, चाहे वो स्त्री हो चाहे वो पुरुष हो। कई बार पुरुषों को भी ऐसा हो जाता है लक्षण कि मैं लाल रंग के कपड़े धारण करूं या फिर स्त्रियों की तरह श्रृंगार करूं। और जो बलि कर्म जिनको प्रेरित करे, यानी कि बलि देना, जिनको बार बार ये लगता है कि मैं बलि दूं किसी जीव की, सात्विक हो सकती है, तामसिक हो सकती है। हास्य कथा, जो बातचीत में जो हमेशा ही कुछ पूछने की चाह रखते और जिनको श्रृंगार करना बहुत ज़्यादा पसंद होता है, सुगंध जिनको ज़्यादा आती है, वो गंधर्व पीड़ा से पीड़ित होते हैं। सभी को जय माता की।